आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and natural treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज पित्त के निवारण में इस्तेमाल किए जाने वाले प्लांट की चर्चा करेंगे। पित्त की अगर समस्या लंबी हो जाए तो यह कैंसर तक पहुंचा देती है और पित्त की अगर समस्या बनी रहे ना तो अच्छे से नींद आ पाती है और रेस्ट रेस्टलेसनेस की जो कंडीशन है वो बनी हुई रहती है। आज जो प्लांट आप देख रहे हैं, वायलेट कलर की इसकी जो leaves हैं, इसको Banfsha कहते हैं और Viola odorata के नाम से इसको जान, जान, जाना जाता है और ये Violaceae family का है। इसके आप जो leaves देख रहे हैं, कॉर्डेट pubescent इसके leaves हैं और इसका जो rootstock नीचे होता है उसी के माध्यम से इसका प्रोपेगेशन किया जाता है। नीचे इसके अंदर पेरिनल rootstock होता है, उससे यह प्रोपेगेशन किया जाता है और ये अपने आप ही बढ़ता हुआ रहता है। इसके अंदर बहुत सारे घटक पाए जाते हैं जैसे कि quercetin, ursolic acid, violene, phenolic compound, flavonoids, sterol, saponins, triterpene. और इसके अंदर कई सारे microminerals भी पाए जाते हैं जैसे कि potassium, manganese, copper, zinc, sodium. तो ये क्या करते हैं, body में मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट रखते हैं और हार्मोनल कंट्रोल में भी इनकी अहम भूमिका होती है। कई प्रकार के बुखार अगर हो जाएं या पित्त उछलने की समस्या हो जाती है तो उसमें भी कार्य करता है। इसकी शीतवीर्य प्रकृति होती है। अगर पुराना ज्वर बना हुआ है पित्त के कारण तो आप क्या कर सकते हैं, 500 ग्राम लेकर उसको 3 लीटर पानी में भिगो दीजिए 12 घंटे के लिए। अगले दिन इसका डिकॉक्शन बनाइए और अष्टांश रहने के बाद इसमें 4 गुना शक्कर मिलाकर और इसको पकाइए। धीमी आंच पे पकाना चाहिए और जब ये अच्छे से पक जाए तो फिर इसको हमें ठंडा करके कांच के कंटेनर में रख लेना चाहिए। इस प्रकार से आप इस शरबत का इस्तेमाल किसी भी प्रकार के पित्त जनित बुखार के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर का सूल हो रहा हो वहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, भूख ना लग रही हो वहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, या कोई constipation की समस्या हो तो वहाँ भी इसको दिया जा सकता है। कांच के बर्तन में रखा हुआ जो शरबत होता है वो 2 महीने तक अच्छे से अपना कार्य करता है। 2 महीने बाद फिर से बना लेना चाहिए। क्या होता है, रखने के बाद इसकी जो गुणवत्ता है धीरे-धीरे कम होनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि हमने किसी भी सिंथेटिक प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल नहीं किया है। इसके अलावा जो इसके फूल होते हैं, इसके फूल का आप अगर फांट बना लेंगे, फांट को आंखों में डालेंगे तो आंखों में होने वाली जो दहा है, जलन है, उससे आप निजात पा सकते हैं। इसके कोमल पत्र और फूल का आप सुरस निकाल के अगर पिएंगे तो आपको किसी भी प्रकार के त्वचा संबंधित कोई भी समस्या नहीं होगी। इसके साथ-साथ पुराने से पुराने constipation का भी निवारण हो जाएगा। कई बार क्या होता है, स्वर भंग की समस्या हो जाती है, कंठ दोष की समस्या हो जाती है, उसके लिए भी आप इसके सुरस का सेवन कर सकते हैं। पूर्ण रूप से यह सेफ है। नींद न आने की समस्या में भी इसका सुरस का पीना काफ़ी हद तक अपना कार्य करता है। चमत्कारी प्रभाव से अच्छी नींद आती है और आप देखेंगे कि कम समय में नींद पूरी होने हो जाती है। हाइपरटेंशन की समस्या भी दूर हो जाती है। कई बार क्या है कि बिगड़ा हुआ जो पित्त होता है यह बीपी को भी बढ़ा देता है, ब्लड प्रेशर को भी बढ़ाता है, नींद भी नहीं आती है, अरुचि की समस्या भी हो जाती है। उन सब के निराकरण के लिए आप इसको दे सकते हैं। रक्त प्रदर की समस्या हो या रक्त आर्स की समस्या हो, उस सब में भी इसको दिया जाता है। लंबे समय से अगर पित्त बना हुआ रहता है तो ट्यूमर और कैंसर जैसे हानिकारक रोग भी हो जाते हैं। उसके निवारण के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका क्वाथ बनाकर और द्राक्षासव का बराबर मात्रा में लेकर सुबह सुबह 15 से 20 एम एल पीने से विशेष लाभ करता है। इस प्रकार से आपने जाना कि कॉमन सा दिखने वाला ये प्लांट कितनी महान औषधीय गुण रखता है। पित्त की समस्या के निराकरण के लिए विशेष उपयोगी है। आप इसको अपने गमलों में लगा सकते हैं। आसानी से यह बढ़ता रहता है। किसी भी प्रकार के पित्त जनित बुखार के लिए, पित्त के कारण होने वाले constipation के लिए, नींद न आने की समस्या के लिए, त्वचा के ऊपर होने वाले खुजली, खाज या रेडनेस की समस्या, अर्टिकेरिया की समस्या जिसको पित्त उछलना कहते हैं, उसमें भी इसको दिया जा सकता है। स्वरभंग की समस्या हो वहाँ भी इसको आप दे सकते हैं। पूर्ण रूप से यह सेफ है। ध्यान ये रखना है, इसकी शीतवीर्य प्रकृति होती है। निमोनिक कंडीशन अगर रोगी की हो तो इसको नहीं देना चाहिए। फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो ज़रूर हमें लिख के बताइए और आपके क्षेत्र में इस प्लांट को किस नाम से कहा जाता है ये भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइएगा। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम।